ये खर्पत्वार ये घास बढ़ती जा रही है हर बार अपने तरीके बदलकर मूँ चड़ाती है स्प्रेई पर स्प्रेई डैंक मिक्स का धन्जट खर्चा ही खर्चा इससे निपटना तो कठिन से कठिन होता जा रहा है धान की रक्षा का कोई भी संसाधन पूरी तरह से कारगर नहीं है अब तो हातों की निराई के महेंगे सोदे पर ही सब छोड़ना पड़ेगा ठक्या हो मैं हो सकती है हर सुबहा ऐसी हट सकता है हर मन का वोज कुछ ऐसा हो सकता है आपका भविश्यत हम सभी ने कुछ इस तरह का सपना देखा है कि हमारे खेतों में केवल धानी धान नजर आए खर पत्वार नहीं खर पत्वार नियंत्रन का एक ऐसा नया तरीका जो ले जाएगा हमें मन के बूच से परमानंद की ओर यकीन नहीं हो रहा न तो चलिए वर्तमान में आपको विस्थदार से बताता हूं जब तक आपने अंदकार नहीं देखा प्रकाश की कीमत आप नहीं कर सकते मैं धान के लिए खरपत्वा नियंत्रन के बोजिल तरीकों से हटकर रोचक उपाय बताता हूं जो मुझे मिला मैं भी आप में से एक था ये तनाव एक असेनिय बोज बन जाता है लेकिन रात कितनी भी लंबी हो सवेरा जरूर भी किसी भी घरपत्वा नाशक का उप्योग करने के समय हम सभी को संधे जरूर होता है मैंने भी जब नोवेक्सिट चुना तब मुझे भी संधे ही था लेकिन मुझे पता है कि नोवेक्सिट के आविशकारक और निर्माता कोटेवा एग्री साइंस है बस जब मुझे ये पता चला तब मैं निश्चिन्थ हो दे इसके उपर जब मुझे ये पता चला कि विगत कुछ वर्षों से किस प्रकार वैल्यू डिमोंस्ट्रेशन प्लॉच के थूँ इसे परखा जा रहा है बाकी कसर भी पूरी हो गई कोई डाउट नहीं रहा और ऐसे मैंने चुना नौविक्सिड जैसे जैसे मैं आगे बढ़ा मुझे घेरने लगी चिंता ये काम करेगा या नहीं करेगा लेकिन ये आश्चरे जनक था कि नौविक्सिड ने तीन दिन के भीतर ही तेजी से असर दिखाते हुए मुझे आत्म विश्वास से भर दिया लेकिन मेरी चिंताएं अभी भी थिया देखिए खर्पतवा नाशक जब तक जिद्धी खर्पतवार जैसे चोका एवं अन्य प्रमुग खर्पतवारों को नश्ट करने में काम्याब नहीं हो जाता उसे सफल नहीं कह सकती खर्पतवा नाशक का ठीक से काम ना करना अंगिन जंजटे पैता करता है अलग-अलग दवाईयों के खर्चे टैंक मिक्स और हातों की निराई के खर्चे से भगवान ही बचाए और इसके विपरीत नोविक्सिट में एक एक कर मन का सारा बोज उतार दिया नोविक्सिट के एक ही छिड़काओ से मुख्यतर सारे खर्पतवारों पर नियंतरन पाया जा सकता है और बचत भी यानि मुद्दा वही खतम ये नोविक्सिट की एक बड़ी उपलब दी है और मुझे भी लगा कि खर्पतवारों के बिना मैंने अपनी धान को बढ़ने का मौका दिया ये मेरे लिए भी एक उपलब दी है इससे आगे और अब क्या पेक्षा करेंगे खर्पतवार प्रबंधन कभी इतना अनंदायक नहीं था लेकिन इस बार मेरी आखों ने जो देखा वो अंदेखा था मेरी फसल हरी भरी और ताकतवर नजर आ रही थी जिसे देख हर किसान मुझसे जादूई बदलाव के बारे में पूछ रहा था धान के खेतों में लाबकारी जीवों को बिना नश्ट किये धान को स्वस्थ और उन्नत बनाये रखना ही नौविक्सिट का विशेश गुण है जिसके लिए उसे अंतराश्टियस तर पर पुरिस्कृत भी किया जा चुका है मेरी खोज यही समाप्त हुई मैंने अपना सारा बोज पीछे छोड़ दी अब तो बस आनन्द ही आनन्द है खर्पतवार नियंद्रण का ये रास्ता आपके भविश्य को वर्तमान में दिखाएगा तो कौटेवान ओएक्सिट से अपने खर्पतवार प्रबंदन को आनन्द में मनाये अपने खर्पतवार नियुक्त